हेलो गाइस, मैं हूं KKZ और आप देख रहे हैं मेरा channel KKZ N I T N technicals. तो आज हम बात करेंगे CSS के कुछ और पॉइंट्स के बारे में। आज हम बात करेंगे CSS border colour के बारे में कि आप कैसे किसी भी HTML elements के अंदर एक बॉर्डर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, एक बॉर्डर बना सकते हैं। आपने देखा होगा कि रेक्टेंगल टाइप का एक बॉर्डर बन जाता है, उसके अंदर में कोई टैक्स होता है, ठीक है। तो हम कैसे किसी भी HTML elements का एक बॉर्डर बनाएंगे और उसके अंदर कैसे हम वो, मतलब उसकी जो रेडियस है वो सेट कर सकते हैं या फिर उसका कलर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हमारा बेसिकली एजेंडा है कि हम कैसे CSS का यूज़ करते हुए हम कैसे एक बॉर्डर के अंदर कलर सेट कर सकते हैं। तो चलते हैं अपने नोट पैड पे और देन हम बताएंगे कि आप कैसे इसका यूज़ करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आ, हम स्टार्टेड में हम कोट करते हैं HTML का। तो फ़िलहाल हम जो आपका HTML है वो आपका रूट एलिमेंट होता है, आपको पता है, ठीक है। उसे हम क्लोज़ करेंगे, ठीक है। देन आप हेड एलिमेंट यूज़ करेंगे, ठीक है, हेड टैग जिसे बोलते हैं, ठीक है। इसे एलिमेंट भी बोल सकते हो, टैग भी बोल सकते हो। और हेड टैग को भी आप क्या करोगे, क्लोज़ करोगे, ठीक है। उसके बाद आप बॉडी टैग यूज़ करोगे, ठीक है, और बॉडी टैग को भी आप क्या करोगे, क्लोज़ करोगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तो मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। आप मेरा HTML के लिए आपने वीडियोस नहीं देखा है तो आप HTML की मेरे सीरीज़ बनी हुई है हमारे चैनल में, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक हेड टैग ले, मतलब आपका हेडिंग टैग ले लेते हैं, ठीक है, एच वन टैग, और मैं एच वन टैग को भी क्या करूँगा, क्लोज़ कर दूँगा, ठीक है। और इसके अंदर मैं जैसे देता हूँ CSS border color, मैंने एक जनरली एक आपके पास एक टेक्चुअल डेटा दे दिया है, एक सेंटेंस दे दिया है एच वन के अंदर, ठीक है। इस एरिया को हम क्या बोलते हैं, HTML कंटेन बोलते हैं, ठीक है। यही एरिया जो है आपका वेब ब्राउज़र में शो होता है। मैंने HTML वाले पार्ट में पूरा बताया हुआ है, ठीक है। और ये जो आपका दिख रहा है वो बेसिकली टैग है, एच वन टैग, जिसे हम हेडिंग टैग कहते हैं, लेकिन हम इसे HTML elements भी बोल सकते हैं, ठीक है। और ये जो पार्ट है वो आपका होता है HTML कंटेन, जो आपके वेब ब्राउज़र में शो होता है, दिखाई देता है, विजिबल होता है, ठीक है। और इसके अंदर हमको यूज़ करेंगे तो आपका एट्रीब्यूट्स होगा, ठीक है। और इन लाइन जो CSS है, हम अभी इन लाइन के बारे में ही देख रहे हैं, मैं एक्सटर्नल इंटरनल CSS के बारे में बताऊंगा। तो आप इन लाइन CSS वो होता है जो आपके किसी भी HTML एलिमेंट के अंदर, ठीक है, या फिर टैग के अंदर यूज़ होता है, ठीक है। तो मैं जो बॉर्डर यूज़ करने वाला हूँ इस CSS border colour का, जो भी बॉर्डर इसके अंदर यूज़ करने वाला हूँ, मैं यहीं पर इन लाइन कोड करूँगा। तो क्या करूँगा, ये स्टाइल, ठीक है, आपको पता है स्टाइल यूज़ करना है आपके को, ठीक। उसके बाद double score open and close करोगे आप, ठीक है। इसके अंदर आप लिखोगे बॉर्डर की एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, बॉर्डर की एक प्रॉपर्टी है, तो बॉर्डर, ठीक है। उसके बाद इस बॉर्डर कॉलन, जैसे वैसे ही जैसे आपने CSS की जो कलर की प्रॉपर्टी दिखी थी बैकग्राउंड और फोरग्राउंड की, कलर लिखना था, फिर कॉलन, फिर उसकी वैल्यू लिखनी थी, तो आपकी जो CSS की जो स्टाइल है वो अप्लाई हो जाएगी किसमें, इस HTML के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर भी वैसे ही है, आपका जो बॉर्डर है वो आपका क्या है, CSS property है। इसके बाद आपको यहाँ पर थ्री पैरामीटर्स देना पड़ेगा। पहले वाले में तो आपको उस बॉर्डर की रेडियस बतानी पड़ेगी, आपको फिक्शल में देना पड़ेगा कि एक्चुअल में उस बॉर्डर की रेडियस क्या होनी है, ठीक है। उसके बाद आपको बॉर्डर का टाइप बताना पड़ेगा, उसमें भी टाइप बहुत सारे होते हैं, डॉटेड है, डैशेस है, फिर सॉलिड है, ठीक है। उसके बाद आपको उस बॉर्डर का कलर देना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर थ्री पिक्सल दे दूँगा उस बॉर्डर का रेडियस, देन मैं यहाँ पर दे दूँगा सॉलिड दे दूँगा उस बॉर्डर का टाइप, देन मैं वहाँ कलर दे दूँगा आपके पास रेड, ठीक है। तो इस तरह आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसे आप क्या करोगे, सेमी कॉलन से टर्मिनेट कर दोगे। वैसे सेम जैसे मैंने देखा बताया था आपके फोरग्राउंड कलर कैसे चेंज करोगे, टेक्स्ट का कलर कैसे चेंज करोगे, बैकग्राउंड कलर कैसे चेंज करोगे, आपने प्रीवियस वीडियोस में देखा होगा। वैसे ही आपको बॉर्डर का भी चेंज करना है, ठीक है। तो जनरली मैं सेव करता हूँ, आपको यहाँ समझ में आ ही गया होगा कि HTML एलिमेंट जो आपका रूट एलिमेंट है, हेड सेक्शन आपका हेड एलिमेंट है जिसके अंदर आप लिंकिंग करते हैं किसी भी मेटा इंफॉर्मेशंस का या फिर एक्सटर्नल CSS के फाइल या JAVASCRIPT के फाइल होते हैं यहाँ पर, ठीक है। बॉडी टैग के अंदर वही पार्ट आपको दिखाई देगा जो आपके वेब ब्राउज़र पे रन होने वाला है, ठीक है, आपको दिखाई देगा, ठीक है। विजिबल पार्ट ही बॉडी टैग के अंदर लिखा जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका इनलाइन CSS है, इनलाइन CSS के थ्रू मैंने यहाँ पर जो बॉर्डर का जो आ, कलर है वो चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जनरली आपको फाइल पे जाना है, देन आपको सेव एज़ पे जाना है और आ, आपका डेस्कटॉप में ही मैं रख देता हूँ, डेस्कटॉप या फिर ठीक है HTML वाले पे ही मैं यहाँ पर फोल्डर पे रख देता हूँ। HTML आपका फोल्डर है, वहाँ पर आप सिंपली बॉर्डर के नाम से सेव कर दें, border dot H T M L के नाम से, ठीक है। और HTML आपको लगाना पड़ेगा क्योंकि वो एक्सटेंशन है, तभी वो वेब ब्राउज़र पे रन होगा। देन सेव कर दूंगा, ठीक है। जाके देखता हूँ मैं अपने HTML वाले फोल्डर्स पे, वहाँ पर बॉर्डर वा, बॉर्डर वाला जो फाइल होगा उसके ऊपर मैं क्लिक करके उसे रन करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपका जो कोड है, सॉरी आपका जो HTML फाइल है, मैं एक बार थोड़ा सा ओपन कर लेता हूँ, कट गया वहाँ से, ठीक है। तो सिंपली ओपन एज पे जाना है और यहाँ पर नोटपैड प्लस प्लस है, ठीक है।
आप यहाँ पर जनरली देख सकते हो कि हमने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो बॉर्डर है वो बेसिकली जो हमारा HTML elements है, ठीक है, हमारा हेड टैग यूज़ किया था मैंने, उसके अंदर मैंने बॉर्डर यूज़ की थी, देखिए, ठीक है, बॉर्डर यूज़ कर दी थी CSS border colour, ठीक है। पहले टेक्स्ट लिखा हुआ है आपको यहाँ पर, ठीक है, और उसके अंदर एक बॉर्डर बन गया क्योंकि मैंने बॉर्डर की जो स्टाइल है वो मैंने CSS की जो स्टाइल है मैंने यूज़ की है, ठीक है। आपका जो थ्री पिक्सल मैंने यहाँ पर इसकी रेडियस दी हुई है, सॉलिड जो इसमें दिया हुआ है, इसमें बहुत सारे टाइप होते हैं बॉर्डर के, डैश है, डॉटेड है, उसके बाद मैंने इसी कलर दे दिया रेड। तो इस इस HTML element के अंदर जो हेड एलिमेंट है उसके अंदर इसने एक बॉर्डर क्रिएट कर दिया, ठीक है। तो इसी तरह आप बहुत सारे बॉर्डर क्रिएट कर सकते हो। मैं बॉर्डर के बारे में आपको और डीप चीज़ बताऊंगा, अभी और भी चीज़ें बतानी है मुझे, बस मैं आज का वीडियोस में सिर्फ इसके कलर चेंज करना चाहता था, इसलिए मैं आपको ये वीडियोस बनाया। तो आपको यदि हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए यार, और वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए और, और सब्सक्राइब भी कीजिए। और फिर फिलहाल मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए गुड बाय।